हाँ जी फ्रेंड्स, क्या हाल चाल? Welcome with Kritika Saw. So guys, फिर से चलते हैं मैडम के व्लॉग में। और यहाँ देखिए, मैडम ने अपनी माता जी को बुला लिया है अपनी सेवा के में, अपनी <laughs> सेवा करवाने के लिए अपनी माता जी को हाजिर किया है कि आइए आइए पधारिए, हमारी सेवा करिए, क्योंकि हमारे डिलीवरी की टाइमिंग जो है वो अब नज़दीक आने वाली है। और जगत अम्मी से तो खैर किसी तरह की उम्मीद रखने की कोई गुंजाइश ही नहीं है, वो तो कुछ करेंगी नहीं, उन्हें तो बस खाली छोटों को बड़ों को सबको अम्मी का सलाम, अल्लाह सबको खुश रखे, इतना ही डायलॉग मारने आता है, इसके अलावा तो उन्हें कुछ आता नहीं है। तो मैडम ने अपनी माता जी को बुलाया और बता रही है क्या कि मम्मी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी बीच में, तो मुझे बहुत ना अजीब लग रहा था कि पता नहीं मेरी मम्मी कैसी होगी। जहाँ तो मैडम बोलती है कि मेरे माँ बाप के साथ में मेरे ब्लैक पैचेस रहे हैं, मैं अपनी चाइल्डहुड फेस में जाना नहीं चाहती, और अभी बोल रही है कि बहुत अजीब लग रहा है क्योंकि मम्मी का तबीयत ख़राब था इसीलिए बुला लिया ताकि नज़र के सामने रहेगी ना तो मुझे भी थोड़ी संतुष्टि रहेगी, मतलब मन ज़रा हल्का रहेगा। इतना इसे अपनी अम्मी की फ़िक्र, मतलब मम्मी जी की फ़िक्र है। मैडम इतना ओवर एक्टिंग मत करो, ना ही इतना ड्रामा करो। तुम जब ये सारी बकवास बोलती हो ना तो इतना अंदर से गुस्सा आता है ना, ऐसे लगता है कि पता नहीं तुम क्यों इतना जो बकवास और नेगेटिविटी तो खुद फैलाते रहती हो। प्यार बांटिए, पॉजिटिविटी फैलाइए, सच बोलिए, नो फिल्टर है, कुछ भी ऐसा नहीं है वैसा नहीं है, और सब कुछ भरा हुआ है तुम्हारे मतलब ब्लॉग में, सिर्फ नेगेटिविटी पे नेगेटिविटी, झूठ पे झूठ, और फ़िल्टर तो तुम लोग इतना ही लगाते हो ना जिसका तो कोई सीमा ही नहीं है, पूरा फ़िल्टर से ही भरा हुआ है, इतना फ़िल्टर लगाते हो, हर चीज़ में फ़िल्टर और झूठ पे झूठ। इतना पैतरा होने के बाद भी मैडम मतलब इसके मुंह से निकलता नहीं कि हाँ मेरी मम्मी मेरे लिए बहुत कुछ करती है ना। जहाँ देखो जगत अम्मी मेरे लिए बहुत महान है, जगत अम्मी ने मेरे लिए ये किया, जगत अम्मी ने मेरे लिए वो किया, और माँ के साथ मतलब मेरे ब्लैक पैचेस रहे हैं, और उसी माँ को बुलाया है अभी तक डिलीवरी तक मेरी सेवा करना, क्योंकि और तो कोई है नहीं सेवा करने के लिए, सब सिर्फ मेवा खाते हैं, सेवा तो कोई करता नहीं है। तुम ही आ जाओ, तुम ही आकर के मेरा सेवा कर लो। और बुला लिया अपनी माता जी को, और क्या किया है, रहने के लिए घर भी दे दिया। अब बेचारी ने सोचा कि बुला तो लिया है, अब अपने फाइव बी एच के में जब मैंने अपनी जगत अम्मी जिसकी मैं इतनी तारीफ़ करती हूँ उसे तो घुसने देती ही नहीं हूँ, तो इसकी साथ तो खैर मेरे ब्लैक पैचेस जुड़े हुए हैं, तो इसे मैं कहाँ से अपने घर पे रहने दूँगी और घुसने दूँगी अपनी माता जी को। तो क्या किया है, अम्मी का जो पुराना वाला घर था जिस पे वो रेंट पे रहती थी, वो घर इनको दे दिया है कि लो तुम उसमें रहो। मतलब एक औरत ना उसके साथ में उसका हस्बैंड है कि उसे प्राइवेसी चाहिए होगी, तुम्हारे घर में फाइव बी एच के का तुम इतना बड़ा लंबा चौड़ा फ्लैट बना रही हो, उसमें तो रह ही सकती है, लेकिन ना, सबको अलग अलग रखेंगे, किसी को साथ में नहीं रखना है। हमको बड़ा फैमिली चाहिए, मेरा पूरा परिवार होना चाहिए, खुश मिजाज खुशहाल परिवार हम लोग होना चाहिए, लेकिन सब अलग अलग रहने चाहिए। मेरे साथ में सिर्फ मेरा पति और मेरा बच्चा रहेगा, बाद बाकी मैं किसी को अपने साथ में रहने नहीं दूंगी, सब अलग अलग रहो।
तब हम खुशहाल हैं, खुशहाल परिवार है, वरना साथ में रहोगे तब तो झगड़े हो जाएंगे और हमारा जो नो फिल्टर वाला जो टैग है वो पूरा दुनिया के सामने नज़र आ जाएगा कि हम कितना नो फिल्टर हैं और कितना फ़िल्टर लगाते हैं। तो इसने क्या किया है, माता जी को दे दिया है वो पहले वाला मम्मी का फ्लैट कि तुम उसमें रहो, और ज-, गई है मतलब व्लॉगिंग करने के लिए उस घर में कि देखिए मम्मी का यहाँ पर ये, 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 ये सेट हो गया है, ऐसा किचन है तो ऐसा बाथरूम है तो ऐसा रूम है। उस फ्लैट को लोगों ने हमको, मुझे लगता है हज़ारों करोड़ों बार देखा होगा। उसे तुम घूम फिर करके बार बार किस लिए दिखा रही हो कि इस फ्लैट में यहाँ पर ये रूम है, इस रूम में ऐसा डेकोरेशन हुआ, वैसा डेकोरेशन हुआ, अम्मी के हिसाब से हुआ तो मम्मी के हिसाब से हुआ। किसी को कोई दिलचस्पी नहीं है मैडम। तुम जो अपना ये टूटा फूटा फाइव बी एच के वाला फ्लैट भी दिखाती हो ना कि आज ये काम चल रहा वो काम चल रहा, उसे भी देखने में किसी को कोई दिलचस्पी नहीं है। और अभी भी जो तुम दिखा रही है वो भी देखने में किसी को कोई दिलचस्पी नहीं है। ये सब करके तुम सिर्फ अपना टाइम वेस्ट करती हो और अपना जो छोटा सा व्लॉग है उसको लंबा करने का एक तरीका निकालती हो और कुछ नहीं, और कुछ भी नहीं। अच्छा गाइस, इस बेशरम को देखिए, मतलब इतना होने के बावजूद बोल रही है क्या कि बहुत अच्छा हुआ जो मम्मी ने यहाँ पर शिफ्ट कर ली। वैसे वहाँ मम्मी का मन लग गया था, लेकिन फिर मेरे कहने पर मम्मी यहाँ पर आ गई। लेकिन अच्छी बात है, क्या है ना कि सब आस पास है ना तो थोड़ा सा अच्छा रहता है। मतलब अगर कुछ हो गया सडनली, मेरा जैसा सिचुएशन है, अगर हमको कभी किसी का ज़रूरत पड़ गया तो सब आस पास रहते हैं ना तो अच्छा लगता है कि हाँ चलो कभी भी कुछ भी मदद की ज़रूरत पड़े तो मैं बुला लूँगी। ऐसे तो ये बेहूदी परिवार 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 करती रहेगी तो तुम्हें ये मालूम नहीं है कि आस पास रहना और साथ रहने दोनों में कितना लंबा चौड़ा फ़र्क है। आसपास तो पड़ोसी भी रहते हैं लेकिन वो एक परिवार नहीं होता, और जो परिवार होता है वो साथ रहता है, आसपास नहीं रहता। लेकिन इस मैडम को क्या चाहिए कि जो जितने भी नौकर चाकर है वो आगे पीछे इसके घूमे मंडराए इधर उधर रहे, इसके साथ में नहीं रहे। बस ये डायलॉग मारते रहे सो कॉल्ड अपना कि मुझे परिवार चाहिए, मेरा इतना भरा पूरा एकदम बड़ा सा परिवार है जो हर मोमेंट पर मेरे साथ में रहता है, लेकिन मेरे साथ नहीं रहता, मेरे आसपास रहता है। क्योंकि हम तो अपने घर में किसी को घुसने देवे नहीं करते हैं। जैसा सबा मैडम करती है कि हम अपने इसमें ताला मार करके रखिए ना अपने फ्लैट में, मैं तो ताला नहीं मार करके रखती हूँ, लेकिन मैं अपने फ्लैट में किसी को घुसने भी नहीं देती है कि जिसको रहना है भैया अलग अलग लेकर के रहो, मेरे साथ में कोई नहीं रहेगा, मेरी प्रिवेसी है, मैं हूँ, मेरी, मेरे पति है, मेरे Shoaib, मेरा गुरूर है। और अब तो खैर हमारा बच्चा भी आने वाला है तो और प्रिवेसी हो जाएगी। हाँ पापा की तबीयत ख़राब है इसलिए मजबूरी में पापा को रखना पड़ रहा है, बाद बाकी ऐसा हमारा कोई शौक़ नहीं है। जिसके ऊपर भी इसने लंबा चौड़ा सॉरी टू से वाला वीडियो बनाया था ताकि लोगों से सिंपैथी गेन कर सके, थोड़ा सा लोगों के नज़-, नज़र में थोड़ा बढ़िया बन सके कि देखो कितनी आदर्श बहू है, लोगों को डांट रही है, चिल्ला रही है उसके ऊपर कि आप लोग ऐसा ऐसा मेरे पापा के बारे में बोल रहे हो। जबकि मैडम अपने पा-, ये अपने ससुर के साथ में इब्राहिम, मिस्टर इब्राहिम के साथ में क्या करती है वो तो सबको पता है। मैडम तुम्हारे बोलने से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला।
तो तुम जो ये आस पास और अपने साथ दोनों में ना बड़ा फ़र्क होता है, इस बात को दिमाग में घुसा लो कि तुम्हारे आसपास जो सब रह रहे हैं ना, आस आस वाले फ्लैट में अम्मी, पास वाले फ्लैट में मम्मी, तो बाबूजी वो आस और पास वाला फ्लैट ना जब तक तुम्हारे साथ में कुछ होगा ना तब तक तुमको वहाँ बोलने जाने के लिए समय लगेगा मैडम, नहीं तो फिर तुम लोग तो फ़ोन भी कर करके बोल सकते हो, लेकिन फ़ोन करने के लिए भी शरीर में ताकत होना चाहिए, उस कंडीशन में रहोगी तभी फ़ोन कर पाओगी, नहीं रहोगी तो नहीं फ़ोन करके बुला पाओगी। इसीलिए बेटर है कि इतना बड़ा जो घर बना रही हो ना फाइव बी एच के, उसी में सबको रखो जिस कंडीशन में भी तुम हो, कम से कम तब तक, बाद बाकी खैर तुम्हारी मर्ज़ी। अच्छा जी, अब मैडम का घूम फिर के वही पैतरा, इसका कोई भी व्लॉग बिना इस डायलॉग के ख़त्म हो ही नहीं सकता या शुरुआत हो ही नहीं सकता कि ये सब ने तो आप लोगों ने Shoaib के व्लॉग में देखा ही होगा। और बिना Shoaib के चर्चा किए, बिना उसका नाम लिए इसका कोई व्लॉग तो आएगा ही नहीं, because Shoaib मेरा गुरूर है, मेरी जान है Shoaib, मैं उसके बारे में बोलूँगी। I pity you guys, I pity you. ये डायलॉग तो खैर इसका हमेशा से रहता है। तो मैडम दिखा रही है कि जनाब जो है वो शूट पे जा रहे हैं और बेचारी उठी है जल्दी जल्दी सुबह सुबह उसे सी ऑफ करने के लिए। नाश्ता पानी तो इसे बना करके देना नहीं है, जबकि इसका तो खैर ख्वाहिश था कि इसे हाउस वाइफ बनना है और अपने पति के लिए डिब्बा बनाना है, लेकिन डिब्बा तो खैर नौकरानी ही जो आती है वो बना करके देती है। ये मैडम तो खैर कुछ करती नहीं है, लेकिन हाँ खड़े रहेगी, थोड़ा सा सी ऑफ करेगी तभी ना Shoaib थोड़ा सा पैम्पर करेंगे, पैम्परिंग भी मिल जाएगी, पैम्परिंग की भूखी और भीख मांगने वाली तो है ही ये मैडम जी। तो दिखा रही है कि वो कार पे बैठ करके जा रहे हैं और मुझे बाय कर रहे हैं। ओ my God, इतना अनकंडीशनल लव है दोनों के बीच में कि क्या ही बताएं। देख करके तो हमारे आंखों से एकदम आंसू ही निकल गया। ओ my God, इतना प्यार पति पत्नी के बीच में, हाय कितना रोमांटिक सीन चल रहा था जिसे मैडम ने दिखाया, वाहियात हरकत करने वाली। सो गाइस, आज के वीडियो में बस इतना ही। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये मैडम की जो सच्चाई है ना वो लोगों तक पहुंचे और लोग ब्लाइंड फूल होकर के, अंधे होकर के ना इसके पीछे नहीं पड़े और ना ही इसको क्या बोलते हैं आइडियल दीदी, आइडियल भाभी, आइडियल बहू, आइडियल बेटी यही साबित करने पर लगे रहते हैं। वो साबित ना करें, ये सिर्फ और सिर्फ नेगेटिविटी और झूठ फैलाती रहती है और वही लोगों को सिखाती है, तो ऐसा ये ना करे। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और Ibrahim फैमिली से जुड़ी अपडेट पाने के लिए इस चैनल पर बने रहें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Have a nice day, bye bye.